क्या cost leadership और differentiation के अलावा कोई स्ट्रैटेजी है जो लोग अपने बिजनेस के अंदर कर सकते हैं? और अगर उनके पास इन दोनों में से कोई चीज़ नहीं है तो बिजनेस बंद कर देना चाहिए। जिनको नहीं पता वो समझाता हूँ। Cost leadership का मतलब होता है अपने प्रोडक्ट को मार्केट में सबसे सस्ता बेचना। differentiation का मतलब होता है अपने प्रोडक्ट को अलग बनाना, ठीक है। अलग मतलब कुछ ना कुछ आपके अंदर अलग है। तो अगर ये दोनों चीज़ें नहीं है तो आपको बिजनेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? नहीं करना चाहिए, सीधी सी बात यह है। मत करो बिजनेस, बंद कर दो। कुछ ना कुछ अलग क्रिएट करना पड़ेगा तभी कस्टमर आपकी तरफ खींचा हुआ आएगा। वो बात है, आप दोनों का मिक्सचर कर सकते हो, आपके पास differentiation भी है और साथ में cost leadership भी है। सस्ते के अंदर बेचते हो और कुछ अलग बेचते हो। देखो कपड़े बेच रहे हो तो डिज़ाइन एक अलग है, ठीक है ना, वो और कोई नहीं बेच रहा, आपका डिज़ाइन अलग है। ये आपकी एक यूएसपी हो सकती है। लोग सोचते हैं कि यूएसपी का मतलब यही होता है अपना खुद का सॉफ्टवेयर बनाना या कुछ टेक्नोलॉजी बनाना या ऐसा कुछ करना, ऐसा कुछ नहीं है। टी शर्ट बेच रहे हो तो डिज़ाइन आपकी यूएसपी हो सकती है। कोई ऐसा प्रोडक्ट बेच रहे हो तो आपकी पैकेजिंग यूएसपी हो सकती है, आपकी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, आपके एसओपीज, अगर आप कोई सर्विस दे रहे हो तो आप किस तरीके से सर्विस दे रहे हो, वो सारी चीज़ें आपकी यूएसपी हो सकती है। और ज़रूरी नहीं है आपकी अगर कोई यूएसपी है और कोई और भी उसी टाइप की चीज़ कर रहा है तो वो गलत है। एग्जाम्पल के लिए आप बार्बर हो, आप बाल काटते हो लोगों के, तो आप बहुत ज़बरदस्त आपने इंटीरियर बना रखा है, आप बहुत अच्छे तरीके से लोगों को ट्रीट कर रहे हो, आपने प्राइसिंग अच्छी रख रखी है, आपके इंटीरियर एक नंबर है, सब कुछ आपका अच्छा है, और यही सेम काम कोई और भी कर रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप दोनों differentiation strategy के ऊपर हो। ये नहीं है कि differentiation का मतलब है दुनिया में आपके अलावा कोई और कुछ नहीं कर रहा है। differentiation का मतलब है जो आप कर रहे हो वो भीड़ से अलग है, मेजॉरिटी ऑफ लोग वो नहीं कर रहे, ठीक है। पर ये दोनों चीज़ें में से एक चीज़ होनी जरूरी है, दोनों हो तो आइडियली बेस्ट है।